Hello, welcome to study circle. अगर आप BPSC टीचिंग रिक्रूटमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप एससीईआरटी के इंपॉर्टेंस को जानते हैं। तो इसी सीरीज में आज हम लोग class six standard political science या सिविक्स नागरिक शास्त्र जो है उसका चैप्टर फोर लेन देन का बदलता स्वरूप को पढ़ेंगे। तो अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अपना सुझाव जो है वो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। तो क्या है कि इस चैप्टर में दो भाई बहन जो है अंकिता और अभिषेक, उनके जीवन के एक्सपीरियंस के द्वारा इसको समझाया गया है। तो अभिषेक और अंकिता जो है कि अपने गांव पहुंचते हैं और फिर वहां पे एक स्टोरी के वे में इसको चैप्टर को पूरा समझाया गया है। तो इसमें क्या होता है कि सुबह जब अंकिता सोकर उठती है तो क्या देखती है कि उसकी दादी जो है एक महिला से दही ले रही थी और दही लेने के बाद उन्होंने उस महिला को दो किलो गेहूं दिया। ये देखकर उसे काफी आश्चर्य हुआ क्योंकि अभी तक जो है उसने पैसे से ही सामान खरीदते देखा था। और सुबह दस बजे के आसपास जब अभिषेक जो है घर के बरामदे में बैठकर पढ़ रहा था तो तभी उसका ध्यान भोंपू की आवाज पर गया और पास जाकर उसने देखा कि एक साइकिल पर कोई आदमी क्या है आइसक्रीम बेच रहा है। बच्चे उसे चारों तरफ से घेरे हुए हैं और किसी बच्चे के हाथ में गेहूं है तो कोई मकई देकर आइसक्रीम ले रहा है। एक बच्चे को आइसक्रीम विक्रेता ने कहा कि दो मुट्ठी गेहूं लाओ और तब आइसक्रीम मिलेगी। अभिषेक ने देखा कि आइसक्रीम वाला बच्चों से लगभग सौ ग्राम गेहूं लेकर एक आइसक्रीम दे रहा है और अभिषेक दौड़कर घर के अंदर गया, एक डलिया में अंदाज से सौ ग्राम गेहूं लेकर आइसक्रीम वाले को दिया और आइसक्रीम वाले ने भी उसे क्या है आइसक्रीम दे दी। कुछ देर बाद मूंगफली और सोन पापड़ी बेचने वाला आया। उसने कहा कि उससे अंकिता ने गेहूं के बदले कुछ मूंगफली और थोड़ा सोन पापड़ी खरीदा। अभिषेक और अंकिता को सामान खरीदने का ये तरीका जो है काफी अच्छा लगा क्योंकि यहाँ सामान खरीदने के लिए उसे किसी से पैसे मांगने की जरूरत नहीं पड़ी थी और अनाज लेने से उसे कोई रोक नहीं रहा था। तो क्या है कि इसमें इस स्टोरी के माध्यम से क्या है कि बार्टर सिस्टम या लेन देन का जो है कि वस्तुओं के विनिमय के बदले किस तरह सामान मिलता है इसको समझाया गया है। आगे क्या है कि शाम को जब दोनों बच्चे जो है अपने दादाजी के साथ उस दिन लगने वाले गांव के साप्ताहिक बाजार में गए तो दादाजी ने सबसे पहले क्या है उनके लिए कुछ जलेबी खरीदी, फिर कुछ स्टील के बर्तन और एक चादर खरीद कर घर लौट आए। यहाँ दादाजी ने क्या है कि सभी दुकानदारों को उनकी वस्तुओं के बदले पैसे दिए और घर लौटने पर अभिषेक ने दादाजी से कहा कि दादाजी कितना अच्छा होता है कि कोई सामान खरीदने के लिए पैसों की जरूरत नहीं हो, सिर्फ कोई सामान देकर ही विक्रेता से उसकी वस्तु की खरीदी जा सकती है। तो ये मुझे तो ये काफी अच्छा लगता है। और जब वस्तुओं के माध्यम से किसी वस्तुओं की खरीद बिक्री की जाती है तो फिर बाजार से सामान खरीदने पर दुकानदारों को पैसे क्यों दिए जाते हैं। तो क्या है कि यह सुनकर दादाजी ने बताया कि बहुत पहले रुपया सिक्कों का चलन नहीं था। एक समय था जब मनुष्य अपनी अधिकांश आवश्यकताओं की पूर्ति खेत से उपजाकर या इकट्ठा कर पूरा कर लेता था और शेष आवश्यकताओं की पूर्ति जो है ये वस्तुओं की अदला बदली के द्वारा करते थे। यदि लोहार खेती कार्य के लिए या कुदाल या हल बनाता तो किसान कोई अनाज देकर उसे खरीद लेता। उसी प्रकार मान लो लोहार को चमड़े की किसी वस्तु या चप्पल की आवश्यकता हो तो चर्मकार से उस वस्तु को खरीदता, इसके बदले वैसे लोहे से निर्मित कोई वस्तु या कहीं से जो है प्राप्त अनाज उसको दे देता। तो अनाज की मात्रा या वस्तुओं की संख्या का निर्धारण परंपरा जो है आपस में बातचीत से तय होती थी और इस प्रणाली को क्या है कि वस्तु विनिमय प्रणाली कहा जाता है। तो ये हम लोग इतना देर से जो स्टोरी के माध्यम से बताया गया है तो इसमें क्या समझे कि वस्तु विनिमय प्रणाली क्या होता है, यानी कि कोई सामान खरीदो उसके बदले पैसे ना देकर अनाज या कोई चीज दे दो तो उसे क्या कहते हैं, वस्तु विनिमय प्रणाली कहते हैं।
लेकिन क्या था कि वस्तु विनिमय प्रणाली में कई कठिनाइयाँ थी। बाद में जब रुपयों का चलन शुरू हुआ तो लेन देन वस्तुओं की खरीद बिक्री तथा व्यापार में जो है काफी सहूलियत होने लगी और इसी सहूलियत के लिए है कि वस्तुओं की खरीद रुपयों के माध्यम से करना जो है पसंद किया जाने लगा। तो क्या है कि यहाँ पे एक चित्र दिया गया है, इसमें क्या है कि आम के बदले गेहूँ नहीं आलू चाहिए और इसमें क्या है कि मुझे आम चाहिए और इसके बदले मैं तुम्हें गेहूँ दूँगा। तो इस तरह से मतलब वस्तु विनिमय प्रणाली में क्या क्या कठिनाई आने लगी उस ये बताया गया कि किसी व्यक्ति के पास अगर आम है तो और तो क्या बोल दूसरा व्यक्ति क्या बोल रहा है कि मुझे आम चाहिए इसके बदले मैं गेहूँ दूँगा, तो ये क्या बोल रहा है कि मुझे गेहूँ नहीं उसके बदले मुझे आलू की जरूरत है। तो इस कठिनाई का समाधान कैसे निकाला गया कि इसका समाधान निकालने के लिए देखिए यहाँ पे एक और एग्जाम्पल दिया हुआ है कि एक आदमी जो है वो क्या कर रहा है कि बर्तन बेच रहा है, है ना, और एक जो है दूसरा व्यक्ति कपड़ा बेच रहा है। तो इसमें वो दोनों के बीच बात होती है कि बर्तन का कितना कपड़ा दोगे, तो ये बोलता है दो हाथ कपड़े दूँगा। तो यहाँ पे उन दोनों के बीच फिर हो जाता है कि ये इसी बर्तन के लिए मुझे दूसरे गाँव में चार हाथ कपड़ा मिल जाता है, है ना। तो ये फिर जो कपड़ा वाला व्यक्ति है वो क्या बोलता है कि दूसरे गाँव में तो मुझे एक हाथ कपड़े के बदले में एक बर्तन मिलता है। तो इसमें क्या हो जाता है, दोनों में भी क्या होता है इसमें मतभेद हो जाता है और पूरा एक दिन लग जाता है एक बर्तन बनाने में, इसकी मिट्टी भी दूर से लानी पड़ती है। ये क्या होता है जो बर्तन वाला है वो समझाता है, वहीं कपड़ा वाला भी समझाता है कि मुझे तो पूरा एक दिन लग जाता है एक हाथ कपड़ा बनाने में। तो ये जो है कि इस तरह से क्या है कि कंफ्यूजन हो, हो, कंफ्यूजन होने लगा था कि इसमें वस्तु विनिमय प्रणाली में ये सारी जो है कठिनाइयाँ आ रही थी। तो अब क्या है कि अब दोनों के बीच जो है मूल्यों को कैसे तय करेंगे, है ना, कि दोनों को दोनों जो है सेटिस्फाइड हो जाए। तो इसीलिए क्या है कि इसमें ये समझाया गया है कि जो दोनों चित्र में हमने क्या देखा कि एक मटका बेचने वाला है और एक कपड़ा बेचने वाला है, उनके बीच क्या है बहस हो रही है। तो वस्तु विनिमय प्रणाली में क्या अक्सर चीजों के मोल को लेकर जो है खींचातानी हो जाती थी और आपस में जो है मूल्य तय करना आसान नहीं होता है और बहुत सारी वस्तुओं के बीच जो है लेन देन होता है और ये भी क्या है कठिन हो जाता है। यहाँ पे एक और एग्जाम्पल के माध्यम से समझाया गया है कि एक क्या है कि अनाज है एक व्यक्ति के पास और एक व्यक्ति के पास जो है बकरी है। तो जो अनाज वाले हैं कि जो पशु है कि पिछले साल तुमने एक बकरी के बदले छह टोकरी अनाज दिया था, है ना, तो जो अनाज है उसको बकरी की जरूरत है और ये क्या बोलते हैं मेरे पास तो तीन ही टो, टोकरी अनाज है। तो बकरी वाला फिर क्या बोलता है कि मुझे कुछ अनाज तो चाहिए लेकिन तीन टोकरी अनाज तो केवल आधी बकरी के बराबर ही है, पर बकरी को तो आधा नहीं कर सकते, तो कुछ उपाय सोचते हैं। तो इस चित्र में क्या समझाया कि बकरी वालों को अपनी बकरी के बदले छह टोकरी अनाज चाहिए, लेकिन अनाज वाले के पास तीन टोकरी अनाज है। स्थिति में वो बकरी तो आधा नहीं कर सकता। इसी प्रकार वो शेष तीन टोकरी अनाज किसी अन्य से लेता है और उन दोनों व्यक्तियों के बीच जो है बकरी का विभाजन नहीं कर सकता। अर्थात वस्तु विनिमय प्रणाली में जो है वस्तु विभाजन में जो है कठिनाई हो सकती है। और इसी के अतिरिक्त वस्तु विनिमय प्रणाली में जो है कुछ और कठिनाई है जिसका निम्न उदाहरण द्वारा समझाया जा सकता है।
कि पहला तो है कि वस्तु विनिमय प्रणाली में है कि संचय अर्थात जमा करके रखने का काम केवल वस्तुओं के रूप में ही किया जा सकता है। और वस्तुओं को क्या है कि बहुत अधिक दिनों तक संचय करने में सड़ने गलने का भय होता है। यदि संचय गाय, घोड़ा, बकरी, मुर्गा आदि के रूप में किया जाए और उनकी बीमारी के कारण उनको सामान्य मृत्यु हो जाए तो सारा क्या है, संचित धन समाप्त हो जाएगा, है ना। और अतः इस प्रणाली में संचय करना काफी कठिन होता है। और इस प्रकार इस प्रणाली में संचित मूल्य या संपत्ति जो होता है, जो वस्तु के रूप में होती है, वो एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाने में भी काफी कठिनाइयां होती है। तो मान लेते हैं कि जो है अविनाश एक दूसरा है, दूसरा व्यक्ति है, तो अविनाश का मकान क्या है कि सहरसा में है, जिसे बेचकर वो पटना जाकर बसना चाहता है। और वस्तु विनिमय प्रणाली में मकान का जो मूल्य है क्या है, वस्तु गाय, अनाज आदि के रूप में प्राप्त होगा, उसे पटना ले जाना काफी कठिन होगा। अर्थात इस प्रणाली में मूल्य का हस्तांतरण का भी क्या होता है, अभाव होता है, यानी कि इतना सारा सामान लेकर वो पटना कैसे जाएगा। तो क्या है कि मुद्रा से क्या होने लगी, सहूलियत होने लगी, आसानी होने लगी। तो यहाँ पे कुछ मुद्राओं के जो है चित्र है। तो हम लोग क्या है कि अब इस पूरे चैप्टर में इतना तो पढ़ ही चुके हैं कि वस्तु विनिमय प्रणाली में जो है अनेक प्रकार की कठिनाइयां थी और उन कठिनाइयों के कारण जो है व्यापार में भी दिक्कतें आने लगी। और धीरे धीरे ये समझ बनने लगी कि कोई ऐसी वस्तु होनी चाहिए जिसके बदले में जरूरत की चीजें मिल जाए और उसी वस्तु को क्या है कि लेन देन का माध्यम मान लिया जाए। भले उस वस्तु की जरूरत ना हो, बावजूद इसके उसे लेन देन का माध्यम माना गया, इसलिए उसे कोई उसे लेने से मना नहीं करेगा। और इसके बाद धीरे धीरे क्या हुआ कि मुद्रा का चलन शुरू हो गया और मुद्रा के चलन ने क्या है कि वस्तु विनिमय प्रणाली की कठिनाई को दूर करना शुरू कर दिया तथा लेन देन मुद्रा के माध्यम से होने लगा और इसे क्या होता है कि व्यापार में सुविधा होने लगी। तो क्या है कि इसी तरह क्या है कि जब सामान को ढोने ले जाने में इतना दिक्कत हुआ तो उसमें क्या है कि मुद्रा का चलन जो है शुरू हो गया। तो अब क्या होता है कि जब किसी वस्तु को खरीद बिक्री मुद्रा अथवा रुपये पैसे के माध्यम से किया जाता है तो उस प्रणाली को क्या कहते हैं, मुद्रा विनिमय विनिमय प्रणाली कहा जाता है। तो अगर मुद्रा विनिमय प्रणाली पूछा जाए तो इसका आंसर क्या है कि जब किसी वस्तु की खरीद बिक्री मुद्रा अथवा रुपये पैसे के माध्यम से किया जाए उसे मुद्रा विनिमय प्रणाली कहते हैं। तो यहाँ पे एक फैक्ट है कि मुद्रा का प्रारंभिक स्वरूप जो है, प्रारंभिक स्वरूप वस्तु मुद्रा के रूप में था। और प्राचीन काल जो था, मानी कि जब आखेट युग, जब शिकार करते थे लोग, तब क्या मनुष्य जानवरों के शिकार द्वारा जीवन यापन करता था, तब पशुओं की खाल या चमड़ा का जो प्रयोग होता है वो मुद्रा के रूप में किया जाता था। यानी कि जब जो सिक्के पैसे हम लोग देखते हैं ऐसा नहीं था, पशुओं का खाल या चमड़ा का प्रयोग जो है मुद्रा के रूप में किया जाता था। और बाद में जब चारागाह युग में जाती कि जो जब लोग पशु को पालने लगा तो प्रयोग जो है पशुओं का प्रयोग मुद्रा के रूप में किया जाने लगा। और उसके बाद जब मनुष्य खेती करने लगा तो अनाज का प्रयोग भी मुद्रा के रूप में किया जाता था और इसे क्या होता है, वस्तु मुद्रा कहा जाता था। और प्राचीन काल से आज तक जो है मुद्रा का स्वरूप जो है निरंतर बदलता रहता है। वस्तु मुद्रा के बाद जो है सर्वप्रथम धातु मुद्रा का चलन हुआ, जिसमें लोहा, वस्तु मुद्रा के बाद जो है सर्वप्रथम धातु मुद्रा का चलन शुरू हुआ और इसमें क्या है, लोहा, तांबा, पीतल, सोना, चांदी आदि का प्रयोग किया जाता था। लेकिन धातु मुद्रा में भी कई कमी थी। क्या कमी थी कि ये क्या होता है कि ये भारी होता था और लेन देन के बीच जो है हमेशा संदेह बना रहता था, क्योंकि इसका वजन और शुद्धता जांचना जो है वो कठिन होता था।
तो यहाँ पर एक चित्र है, ये शेरशाह सूरी द्वारा चला गया, चलाया गया रुपया का चित्र है। तो इसके बाद क्या है, सिक्कों का चलन शुरू हुआ और भारत में सबसे पहले जो है चांदी के सिक्के बने। भारत में कई अलग अलग राजा थे, हर राजा जो है अपने राज्य के लिए सिक्के जारी करवाता था और दिल्ली की गद्दी पर बैठे शेरशाह सूरी ने ही ऐसा ही एक चांदी का सिक्का चलाया जिसे उसने रुपया का नाम दिया। और सिक्के के आने से जो है हर बार वजन करना और शुद्धता जांचने की अब जरूरत नहीं रही। जब उत्तर भारत में मुगल साम्राज्य के समय क्या है कि मुद्रा के रूप में सोने की मुहर, चांदी का रुपया तथा तांबे का बना दाम चलता था। तो यहाँ पे सोने का मुहर और चांदी के रुपया का जो है इस चित्र में देख सकते हैं। उस समय क्या होता है कि दक्षिण भारत में सोने के बने हुए सिक्के जो थे उनको क्या कहा जाता था, हूण और पनम का चलन था। यानी कि दक्षिण में भारत में जो सोने के बने सिक्के थे उनको क्या कहा जाता था, हूण और पनम कहते थे। परंतु आज जो सिक्के चलते हैं वो क्या है, एल्यूमिनियम और निकल के बने हुए हैं और इन सिक्कों की लागत जो है इनके मूल्य से जो है वो कम होती है। तो एल्यूमिनियम और निकल से बने आधुनिक सिक्कों का जो है यहाँ पे चित्र आप देख सकते हैं। तो पत्र मुद्रा और कागजी मुद्रा जो हम लोग जो नोट अभी यूज कर रहे हैं उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है कि सिक्कों को जो एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में होने वाली परेशानी एवं सिक्कों को घिस घिस कर अपना फायदा बनाने की जो आदत को देखते हुए कागज के नोट का चलन शुरू हुआ। और इस पत्र या इसे क्या है, पत्र या कागजी मुद्रा कहा जाता है। और भारत में कागज के नोट छपवाने तथा जारी करने का अधिकार सिर्फ भारतीय रिजर्व बैंक को है। यानी कि जो कागज का नोट है वो कोई भी नहीं छा सकता है, इसका सिर्फ अधिकार किसके पास है, भारतीय रिजर्व बैंक के पास है। और अभी क्या है हमारे देश में दो रुपये, पाँच रुपये, बीस रुपये, पचास रुपये, है ना, सौ रुपये, पाँच सौ रुपये, पाँच सौ रुपये तथा एक हज़ार रुपये का नोट जो है वो भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जारी किया जाता है। अभी इसमें एक और ऐड होगा कि अभी भारत में दो हज़ार का भी नोट चलता है, जो नोटबंदी के बाद से शुरू होता है। नहीं, दो हज़ार शायद बंद हो गया। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं कि कुछ नोट के चित्र हैं यहाँ पे दिए हुए। बाजार एवं व्यापार के फैलने के साथ मुद्रा के स्वरूप में जो है बदलाव आते गया और मुद्रा के विकास के साथ साथ बाजार का भी विकास हुआ। एक स्थान से दूसरे स्थान पर जो है वस्तुओं का व्यापार बढ़ने लगा और वस्तुओं को बेचने वाले जो थे वो विक्रेता तथा वस्तुओं को खरीदने वाला जो है क्रेता की संख्या बढ़ी। फिर बाजार का स्वरूप बदला था और खरीद बिक्री का रूप भी बदला था। इसे आगे की कहानी द्वारा समझा जा सकता है कि रचित जो है अपने मोहल्ले की दुकान पर क्या है, कॉपी, किताब, पेंसिल एवं रबड़ खरीदने के लिए जाता है। उसके सभी सामानों का मूल्य जोड़कर उसका कितना पचास रुपया होता है। रचित दुकानदार को पचास रुपये का नोट देता है। तो यहाँ रचित क्या है, मुद्रा देकर वस्तुओं को खरीद रहा है। दुकानदार मुद्रा लेकर क्या है, वस्तुओं को जैसे कि किताब, कॉपी, पेंसिल, रबड़ को बेच रहा है। तो दुकानदार को बिक्री से जो रुपये प्राप्त है उसका प्रयोग वो आगे दुकान में बिक्री के लिए सामान खरीदने में करता है। तो आमदनी के कुछ रुपयों से क्या है, वो अपनी तथा अपने परिवार की जरूरत की वस्तुओं को खरीदता है तथा कुछ रुपये वो क्या करता है, भविष्य के लिए बचा कर रखता है। तो ऊपर क्या हम लोगों ने देखा कि मुद्रा से लेन देन की क्रिया, भुगतान करने की क्रिया तथा बचत करने की जो है क्रिया संपन्न हुई है। और इसमें वस्तु के बदले कितनी भी कीमत चुकाई जाए यह भी निर्धारित किया गया कि अर्थात यहाँ पर मुद्रा के समग्र कार्यों का जो है वो संपादन हुआ।
अब हम लोग बैंक में पढ़ेंगे तो बैंक में क्या होता है कि जब मौद्रिक विनिमय प्रणाली का प्रचलन शुरू हुआ तब क्या है कि आमदनी या अर्जित रुपयों का जो है संग्रह आसान हो गया और बाद में क्या हुआ कि संग्रहित रुपयों को सुरक्षित रखने के लिए बैंक की अवधारणा शुरू हुई। समय के साथ साथ क्या हुआ कि आधुनिक युग में टेलीफोन, इंटरनेट अथवा संचार माध्यमों का विकास हुआ और इससे क्या है कि बाजार में बाजार के जो है भौतिक रूप में भी परिवर्तन हुआ। टेलीफोन और इंटरनेट के माध्यम से क्या हुआ कि वस्तुओं की खरीद बिक्री होने लगी। जैसे अभी हम लोग क्या कहते हैं, ऑनलाइन सामान खरीदते हैं। बैंक द्वारा क्या है इसके लिए कई सुविधाएं उपलब्ध कराई गई। बैंक अपने क्या ग्राहकों को किसी वस्तु के बदले चेक से क्या भुगतान करने की सुविधा प्राप्त कर, प्रदान करता है। यानी कि बैंक से कोई अगर चेक काटते हैं तो उससे क्या होता है, हम लोग उससे पे कर सकते हैं, भुगतान कर सकते हैं। और क्या है इसके अतिरिक्त क्या है कि वर्तमान समय में लेन देन अथवा खरीद बिक्री के लिए बैंक अपने ग्राहकों को क्या देता है, एटीएम देता है और एटीएम के साथ डेबिट कार्ड जो है जारी करता है। और इसे क्या कहते हैं, जो एटीएम और डेबिट कार्ड दोनों क्या प्लास्टिक से बना रहता है, इसीलिए हम लोग इसे क्या कहते हैं, प्लास्टिक मुद्रा या प्लास्टिक मनी भी कहते हैं। यानी कि प्लास्टिक मनी किसे कहते हैं कि लेन देन अथवा खरीद बिक्री के लिए जो बैंक से क्या है ATM, debit card, credit card जो दिया जाता है, इसको क्या कहते हैं हम लोग, प्लास्टिक मनी या प्लास्टिक मुद्रा कहते हैं। तो इसके द्वारा क्या होता है, कोई बिना पास में रुपया रखे बैंक में क्या है तो जमा रुपये के आधार पर किसी वस्तु को खरीद सकता है। तो अभी एक और नया चीज़ भी जो या ऐड हो गया है कि वो है डिजिटल मनी, यानी कि हमारे अकाउंट में पैसा रहता है, हमें क्या है क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड भी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। हम क्या करते हैं, स्कैन करते हैं या फिर नंबर देते हैं, फ़ोन पे या पेटीएम के जरिए, गूगल पे के जरिए पे कर सकते हैं। तो इसे हम लोग क्या कहते हैं, डिजिटल मनी कहते हैं। और यहाँ पे जो है, यहाँ पे जो बताया गया है दो हज़ार रुपये का नोट, तो अभी ये दो हज़ार रुपये का जो नोट है वो बंद हो गया है, और लेकिन हम लोगों ने क्या है कि एक टाइम पे दो हज़ार रुपये का नोट को भी यूज़ किया था, देखा था। तो ये जो चैप्टर है वो यहीं पे समाप्त हो रहा है। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। हमारे साथ बने रहिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।